नमस्कार दोस्तों गूड इबनिंग और यह देखे सुन्दर सा फ्लावर प्लांट पॉपी का काफी सुन्दर लग रहा है आज पूरा दिन हो गया हम अपनी छप पर नहीं आए हैं क्योंकि लगतार सुबह से ही सुबह क्या कल से भारिस हो रही है और उपर आना नहीं हो पाय है तो अभी आये हैं थोड़ा सा काम करने एक तो मैंने अपनी जो स्ट्रॉबेरी हैं उनमें कुछ फर्टिलाजर देना है उसी के बारे में मैं आपको जानकरी दूंगा लेकिन उससे पहले ही मैं आपको यह प्लांट दिखाना चाहता हूंगी पॉपी का प्लांट है और इ दूल भी गये हैं अच्छा भी है लेकिन यह बारी काफी खराब भी करती है जो हमारे फ्लावर प्लांट होते हैं उनको तो बिल्कुल बुरा हाल उनका हो जाता है और यह कुछ मैंने चोटे-चोटे से पौदे लगाए हैं तो आईए चलते हैं और अपना जो काम हमने करना टाए स्टाब्री में वह करते हैं साच यह चलते के हैं मेरे स्टाब़ इस्टाब्री के पौदे मैंने लगाय तो इसकी वीडियो मैंने लालती है और इन पर देखिए फ्लेटीं इन पर श्टार्टिं पनल लीए यह समां गझाए हैं और प्लावरिंग भी काफी आई होLPी क को क्या है कि थोड़ा सा ना न्यूट्रिशन चाहिए क्योंकि जतने ज्यादा इस पर फ्लावरिंग आएगी फ्लूटिंग आएगी पौदे को उतनी ही नूट्रेशन की ज़रुत पड़ेगी तो अभी तो मैंने इनको नूट्रिशन में कुछ ज्यादा नहीं दिया था पहले खात दीती हमने गाय के गोबर की पुरानी और अब उसके बाद मैंने इनको एक बार सीविडेस का जो होता है वह मैंने ओनलाइन बाई किया हुआ है वह मैंने एक बार इस प्रे किया था इनको अब इनको फीड करने की और टाइम आगे एनको थोड़ा सा निटिसन देने का तो मैंने आज यही बताने के लिए कि मैं आपको बता भी देता हूं उसाथ में दे भी देता हूं और यह आप देख रहे होंगे यह हरा अरासा यह मैंने फंगिसाइड पाउडर दिया था क्योंकि जो बरसाद हो रही है ना इसमें क्या फंगिस के चांसिस ज्यादा रहते ह मैंने क्या किया कि उपर से हलका हलका सा इनके ओपर फंगिसाइड का पाउडर डाल दिया ताकि अगर पानी वानी लगे तो यह इनकी जो रूट से उनमें असानी से चला जाए और फिर अंदर जो इनकी रूट से पहुंच जाएगा तो फिर चांसिस थोड़े से कम हो इन में फंगेस लगने के तो मैं बात कर रहा था इनको न्यूट्रिशन देने की तो मैं खाद इनको आज दूँगा और मैं आपको दिखा भी देता हूं यह खाद यह देखिए यह यह मैने लिए और यह सर्सु की जो खली होती हिना मस्तर iki उसको मैंने online कर लिया है मिक्सी में के ये ये देखिए सिसको मैंने घ्राइंड कर लिया और कुछ इस तरह से यह बल्णी परीक हो गयी है में आपको मस्तरड के दिखाता हूं पहले यह देखिए यह होती है मस्टर्ड केक असली वाली आज कल इसमें मिलावट भी काफी आती है तो वह इतना काम नहीं करती जितना यह मस्टर्ड केक करती है तो इसको हमने ग्राइंड कर लिया है और इसमें काफी नुट्रिशन वैल्ली होती है इसकी है बहुत ज्यादा पॉसक इसमें पाय जाते हैं मैगनीसियम हैं पोटेसियम हैं यह सारे चीज़े और जो और भी काफी नुट्रिशन पौदे को चाहिए और लगबग सारे इसमें मिल जाते हैं तो यह बैलन्स फूड कहेंगे इसको तो यह आज हम इनको देने वाले हैं और लगबग मेरे पास यह अभी बड़े प्लांट हो गए है तो मैं दो चमच भी दे सकता हूं इससे क्योंकि यह ऑर्गानिक फर्टिलाजर है उससे थोड़ा वता ओपर नीचे भी जाता है तो कोई की दिक्कत वाली बात नहीं होती तो मैं दो दो चमच इनमें अभी दे रहा हूं इनके उपर मैंने मल्चिंग की तो मल्चिंग मैंने अभी अटाई है क्योंकि यह दूपने आप देख रहों फंगिसाइड पाउडर में दिया था तो तब मल्चिंग मुने हटानी पड़ी तो इस तरह से थोड़ा सा हलका करके और फिर उसमें हम यह अपने जो फर्टिलाइजर है वो डाल देंगे तो इस तरह से यह देखिए यह हमने लगबग दो चमच के आसपास एक प्लाइंट में देनी हैं और इस तरह से अभी दो दन की बारिस और बताई गी है तो जैसे जैसे बारिस होगी तो उससे भी एच्छे तरह से निच्छे तक पहुंच जाएगा और इसकी जो रूट्स ह है वहां तक यह पॉर्शन पूरा देगा तो इसी वाज़े से मैं इसको लिक्विड फॉर्म में नहीं दे रहा हूं इसको ऐसी ग्राइंड करके दे रहा हूं कि मल्चिंग बहुत जरूरी है अब क्योंकि यह जो इसके फ्रूट्स आप देख रहे हैं यह अगर नीचे मिट्टी में लगेंगे तो यह खराब होने के चांसे ज्यादा रहते हैं तो इनके उपर मल्चिंग में दोबारा से फिर जल्दी से ही कर दूँगा और मैं बात कर कर रहा हूं थोड़ा सा क्योंकि ओलेडीन में इतना मुष्टर बना हुआ है तो ज्यादा मुष्टर की वेसे लिक्विड डालान में ठीक नहीं रहेगा तो इस तरह से हमने देखे यह जो फर्टिलाजर है हमारा मस्टर्ड केक का पाउडर यह मने डाल दिया है और अब मैं है आज तो अब साम हो गई है कल इनमें मल्चिंग भी कर देंगे तो यह क्या है कि बैलेंस पूड यह बन गया है अब इनको थोड़ा सा और स्ट्रेंथ मिलेगी और जो फ्रूटिंग है वह ज्यादा प्रोड्यूस करेंगे और इन पर जो फ्रूटिंग अभी रहेगी वह लगबग मार्च अप्रैल तक रहेगी तो हमने एक एक हपते दस्दे दिन में इनको फीड करना बहुत जरूरी है तो इस चीज़ का खास तोर पर ख्याल लखे अगर आपने भी यह स्ट्रॉबिरिज लगाई भी है तो आज की इस वीडियो में इतना ही था फिर मिलेंगे किसी एक और नहीं वीडियो में तब तक के लिए आप अपना खूब सारा ख्याल रखी और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिए ताकि हमारा होसला ऐसे भी बड़ा रहे और बैल आइकन प्रेस करके आपको कर दो क्यां होत BOYC लासिता है ले कानल किरिए एक बाहे इनल आपको लाएगे नहीं कर्फेंज नहीं लिएक िलमान है कर दो कर जड़ाएबस है